ना कोई ताकत, ना कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। नमस्कार, बोल के लब आजाद हैं तेरे, मैं Abhisar Sharma. बड़ा प्रश्न, आखिर Amit Shah की Delhi police CID West Bengal के रास्ते में रोड़े क्यों अटका रही है? जैसे कि आप जानते हैं, CID वेस्ट बंगाल दिल्ली पहुंचती है ऑपरेशन लोटस की कलह खोलने के लिए, उसके पीछे जो तमाम परतें हैं उन्हें उधेड़ने के लिए, मगर दिल्ली पुलिस उनका सहयोग नहीं करती है। जैसे कि आप जानते हैं दोस्तों, कुछ दिनों पहले congress के तीन विधायक पश्चिम बंगाल पुलिस ने पकड़े थे और उनके पास कई लाखों रुपए मिले। congress के एक विधायक कुमार जयमंगल ने बाकायदा लिखित एफआईआर में शिकायत की कि असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा congress के विधायकों से मिलकर congress को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं झारखंड के अंदर, ताकि झारखंड की सरकार को गिराया जा सके। अब जब CID पश्चिम बंगाल दिल्ली पहुंचती है तो दिल्ली पुलिस रास्ते में रोड़े अटकाती है। इस मामले की चर्चा करेंगे। और दूसरा सवाल आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, राहुल गांधी के घर के बाहर बारह तुगलक लेन पर आप देख सकते हैं, कल पुलिस ने पूरी घेरेबंदी कर दी थी। खबर क्या थी? यंग इंडिया के दफ्तर को सील कर दिया गया है। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि congress मुख्यालय के सामने पुलिस का बड़ा जमावड़ा था ताकि वहां पर congress के कार्यकर्ता नहीं पहुंच पाए। जैसे कि आप जानते हैं, एक दिन पहले नेशनल हेरल्ड यानी कि congress से जुड़े इस अखबार के बारह जगहों पर छापे मारे गए और अब यंग इंडिया के दफ्तर को सील कर दिया गया। congress दोस्तों इस पर खासी उग्र बनी हुई है। सबसे पहले मैं आपको दिखलाना चाहूंगा वो वीडियो जो कि राहुल गांधी के घर के बाहर है। अपने स्क्रीन पर देखिए ये वीडियो, इसमें आप देख सकते हैं बारह तुगलक लेन के बाहर का वीडियो है। पूरी तरह से सन्नाटा है। क्यों? क्योंकि पुलिस ने आसपास घेरेबंदी कर दी है। पुलिस नहीं चाहती थी कि कोई भी राहुल गांधी के घर के आसपास पहुंचे। राहुल गांधी उस वक्त कर्नाटक में थे और रात को साढ़े दस बजे विमान से पहुंचते हैं। तमाम तरह की सुगबुगाहट जो है उसकी चर्चा लगातार हवा में की जा रही थी कि क्या राहुल गांधी पर कोई कार्रवाई हो सकती है। अब आपकी स्क्रीन पर देखिए दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से congress के चौबीस अकबर रोड दफ्तर पर पुलिस ने पूरी घेरेबंदी कर दी थी। इससे पहले इस तरह की मिसाल जो है आम हो चुकी है congress दफ्तर में। आपको याद होगा पत्रकारों के साथ धक्का मुक्की किसी और ने नहीं बल्कि दिल्ली पुलिस ने की थी। उस वक्त पत्रकारों को चौबीस अकबर रोड में घुसने नहीं दिया जा रहा था।
बड़ा सवाल, आखिर मोदी सरकार और Amit Shah की पुलिस कर क्या रही है? मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों, congress ने इस मुद्दे को लेकर उग्र तेवर अपनाए हैं। congress के नेता अजय माकन ने कहा है कि 5 अगस्त को हम लोग महंगाई और बेरोजगारी और अग्निवीर योजना पर प्रदर्शन करने जा रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निवास स्थान के बाहर, और हमें उस प्रदर्शन करने से रोक दिया गया, जो कि किसी भी विपक्षी पार्टी का लोकतांत्रिक अधिकार है। क्या कह रहे हैं अजय माकन, आप सुनिए।
कि congress पार्टी ऐसी दबाव के अंदर आने वाली नहीं है। हमारा राष्ट्रव्यापी प्रदर्शन आंदोलन महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ रहेगा और प्रधानमंत्री आवास तक के राष्ट्रपति भवन तक जो हमारा कार्यक्रम है उसको हम करेंगे, चाहे हमें उठा करके जेलों के अंदर क्यों ना डाल दिया जाए।
congress के नेता अभिषेक मनु सिंघवी इस बात को लेकर भी हैरत में हैं कि क्या इस सीज मेंटालिटी से, यानी कि घेराबंदी की मानसिकता से लोकतंत्र आगे बढ़ेगा? क्या यह दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का चेहरा है? क्या कह रहे हैं अभिषेक मनु सिंघवी आपकी स्क्रीन पर?
With a siege mentality in the heart of the capital of the world's largest democracy? Can we believe it? India, the proud largest democracy of the world, has a siege mentality. I was astonished to see that people cannot come and go. There are platoons everywhere on the other side of the road also, apart from Tughlaq Lane. And for what? The only sole object of this exercise is humiliation, insult, and intimidation at one level.
दोस्तों, मैं आपको बतला दूं, इसी मुद्दे को लेकर आज congress के सांसदों की बैठक भी लोकसभा में हुई और इसी की चर्चा की जा रही थी कि जिस तरह से मोदी सरकार ने विपक्ष पर तीखे तेवर अपनाए हैं, उसके बाद अब विपक्ष को इस मुद्दे को लेकर जो है लामबंद होना पड़ेगा, क्योंकि बात सिर्फ congress की नहीं है, बात अरविंद केजरीवाल की भी है, बात पश्चिम बंगाल की भी है, बात झारखंड सरकार की भी है। आप जानते हैं हेमंत सोरेन सरकार की गर्दन पर लगातार तलवार लटक रही है। उनके बारे में कहा जा रहा है कि कभी भी सरकार गिर सकती है। कुछ ही दिनों पहले की खबर आपको याद होगी, तीन विधायक पकड़े जाते हैं। तीनों विधायकों के पास 50 लाख के आसपास रुपए। पश्चिम बंगाल पुलिस इसको लेकर एफआईआर दर्ज करती है। आरोप यह लगाया जाता है कि ऑपरेशन लोटस, यानी कि भारतीय जनता पार्टी झारखंड के अंदर हेमंत सोरेन और congress की साझा सरकार को गिराना चाहती है। उनमें से दो विधायक कुमार जयमंगल नाम के एक और विधायक से मिलते हैं और उन्हें दो बातें कहते हैं। पहली बात, अगर आप हमारे पाले में आ जाएं तो आपको हम 10 करोड़ रुपए देंगे। दूसरी बात, अगर आप हमारे पाले में आ जाएं तो आपको हम स्वास्थ्य मंत्रालय देंगे। यह आरोप किसी और ने नहीं बल्कि कुमार जयमंगल ने लगाए थे, और कटघरे में कोई और नहीं बल्कि असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्व शर्मा।
है ना अजीबोगरीब बात दोस्तों, जब भी विपक्ष की किसी सरकार पर खतरा होता है या उनके विधायक इधर से उधर जा रहे होते हैं तो अचानक हेमंत बिस्व शर्मा कहां से आ जाते हैं? आपको याद होगा एकनाथ शिंदे और उनके बागी विधायक असम में थे। इसके अलावा झारखंड को लेकर आरोप लगाए जा रहे हैं। मगर उससे भी बड़ा सवाल, जब CID इस मामले की जांच करती है तो बड़ा प्रश्न, आखिर इस बात में रोक क्यों लगा रही है दिल्ली पुलिस? मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि सीबीआई ने इस मुद्दे को लेकर क्या शिकायत की है। CID वेस्ट बंगाल कहता है, in course of investigation of Panchla police station case number 276/22, a team of CID which had gone to Delhi to execute search warrant issued by court has been stopped from doing their lawful duty on the direction of DCP Southwest. Personal intervention of Commissioner of Police Delhi is requested. CID पश्चिम बंगाल क्या कह रही है कि हम अपना काम करने गए थे, वो जो कि कानूनन हमारा काम है, मगर हमें रोक दिया गया और किसी और ने नहीं बल्कि हमें डीसीपी साउथ वेस्ट ने रोका। अब डीसीपी साउथ वेस्ट इस पर क्या कह रहे हैं आपके स्क्रीन पर। A team of West Bengal police came today for execution of search warrant in Southwest District. We gave all assistance for its execution. Later, on finding legal discrepancies during execution, legal opinion was sought and warrant was found not executable. Same was conveyed to West Bengal police. यानी दिल्ली पुलिस यहां क्या कह रही है कि हमने पहले तो उन्हें पूरा सहयोग दिया, मगर जब हमने उनकी एफआईआर को जांच किया और हमने उन्हें कई खामियां दिखाई दी, हमने अपने लॉयर से बात की और उसके बाद हमने पश्चिम बंगाल की पुलिस को बता दिया कि हम आपका समर्थन, हम आपकी मदद जो है वो नहीं कर सकते। इतिहास दोस्तों बार-बार दोहराया जा रहा है। आपके स्क्रीन पर भारतीय जनता पार्टी का विवादित प्रवक्ता तेजिंदर सिंह बग्गा, इसको पंजाब पुलिस लेकर जाती है, बीच में हरियाणा पुलिस उन्हें रोक देती है और आगे नहीं बढ़ने देती और फिर वापस उसे दिल्ली पुलिस के सुपुर्द कर दिया जाता है। जी न्यूज का एक एंकर है, उसने राहुल गांधी के बारे में झूठी और भड़काऊ खबर फैलाई, खुद उसने माफी मांगी। उस मुद्दे को लेकर जब उसकी गिरफ्तारी लेने छत्तीसगढ़ पुलिस जाती है तो उसे अपना काम रोकने से करने से रोकती है उत्तर प्रदेश पुलिस। नुपुर शर्मा के मामले में भी लगातार मदद कर रही है उत्तर प्रदेश पुलिस, दिल्ली पुलिस। जब भी वहां पर तेलंगाना पुलिस या पश्चिम बंगाल पुलिस पहुंची एक्शन करने के लिए, उस वक्त महाराष्ट्र पुलिस जब पहुंची, जब उद्धव ठाकरे चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे। तो आप देख सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी अपने खासम खास का किस तरह से ख्याल रखती है। मगर मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने साफ तौर पर कह दिया है कि मैं भारतीय जनता पार्टी के सामने नहीं झुकने वाला हूं, भारतीय जनता पार्टी चाहे जितना भी जोर लगा दे। क्या कह रहे हैं हेमंत सोरेन आपके स्क्रीन पर।
सबके पीछे भाजपा है। उन्होंने एनडीटीवी से बात करते हुए कहा कि भाजपा चाहती है कि देश में उनके अलावा कोई दूसरी पार्टी या व्यक्ति सत्ता में न रहे। भाजपा हमारी सरकार के पीछे इसलिए है क्योंकि हम सत्ता में हैं। उन्हें यह सत्ता चाहिए, लेकिन हमें सत्ता जनता ने दी है और उनकी हर उम्मीद पर खरा उतरने की हमेशा कोशिश रहेगी। एनडीटीवी से बातचीत में और आगे क्या कहा हेमंत सोरेन ने आपके स्क्रीन पर। एनडीटीवी से बात करते हुए सीएम सोरेन ने कहा कि यह चिंता का विषय है कि congress के तीन विधायक हिरासत में हैं। यह कोशिश काफी लंबे समय से चल रही है। अब जांच के बाद यह पता चलेगा कि यह चैनल कहां से कहां जाता है। यह पता चलेगा कि इस कोशिश की शुरुआत भाजपा के कमरे से हुई है। इन लोगों का लोकतंत्र पर विश्वास खत्म हो गया है। अब वो धन बल की राजनीति पर विश्वास ज्यादा करते हैं। किसी भी तरह से इस मुहिम में लगे रहते हैं कि कभी कुछ हासिल होता है तो कभी मुश्किल में भी फंसते हैं। वर्तमान जो राजनीतिक स्थिति है इसमें लोकतंत्र को खरीदने की कोशिश की जा रही है। तो इन दोनों खबरों पर निगाह डालिए। एक तरफ अजीब गरीब हालात में राहुल गांधी के आसपास पुलिस घेरेबंदी कर देती है, दूसरी तरफ आपने देखा किस तरह से congress के मुख्यालय की घेरेबंदी कर दी जाती है। congress से जुड़े अखबार पर दबिश लगातार बनाई जा रही है और दूसरी तरफ जब CID वेस्ट बंगाल अपना काम करने आती है तो दिल्ली पुलिस अपने तर्क देकर उन्हें रोक देती है। क्या यह महज इत्तेफाक है? आखिर क्या वजह है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र का मुखिया अमित मालवीय न्यूज चैनल्स पर आकर खुल्लम खुल्ला कहता है कि हम तो खुलेआम कुछ लोगों की मदद करेंगे, विपक्ष जो मर्जी करना चाहे कर ले। इनकी दबंगई, इनके जो हौसले हैं, इनकी आक्रामकता है दोस्तों, इस पर मैं निशब्द हूं, क्योंकि बार-बार इस तरह की चीजें करके ये लोग लोकतंत्र की ऐसी तैसी कर रहे हैं और कुछ नहीं। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।